मक्का islam का पवित्र शहर है, जहां पर kaaba तीर्थ और मस्जिद अल हरम स्थित है। मक्का शहर वार्षिक हज तीर्थ यात्रियों के लिए प्रसिद्ध है, जो islam के पांच स्तंभों में से एक है। हर साल करीब चालीस लाख हज यात्री मक्का आते हैं। इस्लामी परंपरा के अनुसार मक्का की स्थापना नबी इस्माइल के वंश ने की थी। सातवीं शताब्दी में जब इस्लामी पैगंबर मोहम्मद ने इस शहर में islam की घोषणा की, तब तक यह शहर एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र बन चुका था। सऊदी अरब ने पहली बार मक्का की शाही मस्जिद में मौजूद मकाम इब्राहिम की कुछ नायाब तस्वीरें जारी की हैं। सऊदी अरब के मक्का और madina के मामलों के लिए जनरल प्रेसिडेंसी ने मकाम ए इब्राहिम के मंजर को एक नई तकनीक के साथ कैप्चर किया, जिसमें स्टैक्ड पैनोरामिक फोकस का इस्तेमाल किया गया। islam की रिवायत के मुताबिक मकाम इब्राहिम वह पत्थर है जिसका इस्तेमाल इब्राहिम ने मक्का में kaaba की तामीर के दौरान दीवार बनाने के लिए किया था, ताकि वह उस पर खड़े होकर दीवार बना सकें। पैगंबर के पैरों के निशान को संरक्षित करने के लिए पत्थर को सोने और चांदी के कांच के एक फ्रेम में सजाया गया है। मुसलमानों का मानना है कि जिस पत्थर में पदचिन्ह के छाप हैं, वह सीधे स्वर्ग से पवित्र काले पत्थर हज अफसाद के साथ लाया था। मकाम इब्राहिम का आकार वर्गाकार है, जिसमें बीच में दो अंडाकार गड्ढे हैं, जिनमें पैगंबर इब्राहिम के पैरों के निशान हैं। मकाम इब्राहिम का रंग सफ़ेद, काला और पीला है, जबकि इसकी चौड़ाई, लंबाई और ऊंचाई पचास सेंटीमीटर है। मकाम इब्राहिम खाना ए kaaba के गेट के सामने स्थित है, जो पूर्व में सफ़ा और मरवा की ओर जाने वाले हिस्से में लगभग दस से ग्यारह मीटर की दूरी पर है। कुछ रोज़ पहले ही चार मई को सऊदी अरब के अफसरों ने kaaba के काले पत्थरों की इसी तरह की हाई रेजोल्यूशन वाली तस्वीरें जारी की थीं। सऊदी अरब सरकार ने पाक शहर मक्का में मौजूद kaaba में लगे काले पत्थर की हैरान कर देने वाली तस्वीरें जारी की थीं। इस पत्थर को हजरे अफसाद भी कहा जाता है। यह अरबी भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है। अरबी में हजर का मतलब पत्थर होता है, जबकि असवद का मतलब सियाह काला होता है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए और हिडन इन्फॉर्मेशन को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।